गाइस, आप में से बहुत सारे लोग नया बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, तो जैसे ही नया बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं और आपके साथ कोई पार्टनरशिप में एक बंदा है, मतलब आप अकेले नहीं करना चाहते, तो आपके दिमाग में दो सवाल आते हैं, सर क्या हम पार्टनरशिप फर्म ओपन करके बिजनेस करें या प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बनाए? बहुत सारे लोगों ने मुझे क्वेश्चन पूछा। गाइस, आज, आज का लेक्चर बस ये एक पॉइंट पे, फर्म बनाए या कंपनी। सो गाइस, आप जरूर इस लेक्चर को पूरा देखो तो आपको समझ में आएगा। हार्डली तीन चार मिनट चलेगा, आपको फटाफट आइडिया आ जाएगी कि आपने क्या करना चाहिए। ओके, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट कर दीजिए, बेल आइकन दबाना मत भूलेगा, मैं इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए लेके आऊंगा। गाइस, पार्टनरशिप या कंपनी, ये चार पॉइंट में हम लोग उसको समझने की कोशिश करते हैं। पहला, legal entity and nature of liability क्या होगी अगर आप इनकॉर्पोरेट करके, फिर फॉर्मेशन एक्सपेंसेस सबसे इंपॉर्टेंट, कितना खर्चा आ सकता है एंड प्रोसेस क्या रहेगी उसकी, एनुअल कंप्लायंसेस क्या क्या कर, क्योंकि एक बार बना तो लेंगे लेकिन उसके बाद कंप्लायंसेस का भी जरूरत पड़ता है, एंड लास्टली टैक्सेशन, तो क्या हमारा टैक्सेशन कम हो सकता है पार्टनरशिप में या कंपनी में, वो एक एक करके देखते हैं। पहला, legal entity and nature of liability. Guys देखो, अगर मैं पार्टनरशिप फर्म की बात करूं, अगर पार्टनरशिप फर्म आपकी पार्टनरशिप लॉ में रजिस्टर्ड नहीं है, जैसे हर सिटी में या स्टेट में अपना अपना पार्टनरशिप का ऑफिस होता है, नागपुर में, नागपुर में जो ज्यूरिसडिक्शन आते हैं अमरावती या विदर्भ रीजन, इसका रजिस्ट्रार ऑफ फर्म नागपुर में। तो अगर आप कोई पार्टनरशिप फर्म को बनाते हो स्टैम्प पेपर पे, आपको पहले उसको रजिस्टर्ड करवाना पड़ेगा अगर आपको लीगल स्टैंड देना है। पार्टनरशिप फर्म को तभी लीगल स्टैंड रहता है इन आईज ऑफ लॉ अगर आप उसे रजिस्टर्ड पार्टनरशिप फर्म बनाते हो। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, बस एक स्टैम्प पेपर पे पार्टनरशिप फर्म का फॉर्मेट डाल देते, नाम पता सब कुछ लिख देते, उससे पार्टनरशिप फर्म जो है वो रजिस्टर्ड नहीं होती। आपको रजिस्ट्रेशन के लिए रजिस्ट्रार ऑफ फर्म में एप्लीकेशन करना पड़ेगा। On the other hand company जो है ये एक ministry of affairs law, company law जो रहता है उसमें रजिस्टर्ड होती है, वो लीगल एंटिटी होती है। जो पार्टनरशिप फर्म में पार्टनर्स के ऊपर जो लाइबिलिटी है वो अनलिमिटेड रहती है। मतलब मान के चलो कि पार्टनरशिप फर्म ने कोई लोन लिया और अब वो लोन डूब गया, तो भले ही आप, मैं और आप 50-50% के पार्टनर है, बट मान के चलो लोन है एक करोड़ का और आपके पास असेट है साठ लाख की और मेरे पास है चालीस लाख की, तो आपसे पूरा साठ लाख वसूल किया जाएगा। लाइबिलिटी यहां पे अनलिमिटेड रहती है, पार्टनर्स की लाइबिलिटी अनलिमिटेड रहती है, दो shares are equal. But in case of company, private limited company, जितने आपकी शेयर होल्डिंग है उतनी ही to the extent of share holding आपकी लाइबिलिटी रहेगी। मतलब 50-50% शेयर होल्डिंग है तो उतनी ही अपनी लाइबिलिटी रहेगी। सेकंड, अगर मैं पार्टनरशिप firm की बात करूं तो maintenance of books of account compulsory है और कंपनी में भी maintenance of books of account compulsory है, बट कंपनी में आपको आरओसी के तहत एक्स्ट्रा, आरओसी के तहत आपको एक्स्ट्रा रिटर्न भरना पड़ेगा। मतलब एनुअल कंप्लायंस के लिए आपको कंपनी लॉ में रिटर्न्स भरना, इनकम tax एक्ट में तो रिटर्न भरना ही आपको, इनकम tax एक्ट तो अलग बात हो गई, उसमें रिटर्न डालना ही है, प्लस कंपनी लॉ के अंडर भी आपको रिटर्न भरना है एनुअल कंप्लायंसेस के लिए। बट पार्टनरशिप एक्ट में ऐसा कोई पार्टनरशिप अगर बनाते हो तो सिर्फ इनकम tax एक्ट जो रहेगा उसमें ही आपको रिटर्न फाइल करना। आरओसी कंप्लायंसेस बेसिकली ये कंपनीज एक्ट में एक्स्ट्रा हो जाते हैं, बट I think वो कंप्लायंसेस भले एक्स्ट्रा हो बट उसका खर्चा एक्सपेंसेस कोई बहुत ज्यादा नहीं होता, राइट। टैक्सेशन एस्पेक्ट देखो, अगर आप पार्टनरशिप firm बनाते हो तो थर्टी परसेंट फ्लैट tax रहेगा, यहां पे कंपनी बेनिफिशियल है। देखो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी अगर बनाते हो तो सिर्फ पंद्रह परसेंट टैक्सेशन है, और मैन्युफैक्चरिंग छोड़ के अगर अदर कोई कंपनी है तो twenty two percent, twenty five और थर्टी परसेंट। अगर आपको और जानकारी चाहिए तो आप मुझे कभी भी कॉल कर सकते हैं इसके बारे में। प्रॉफिट शेयर जो है, डिविडेंड या प्रॉफिट शेयर की बात करूं, firm के हाथ में exempt, but in case of company जिसको डिविडेंड मिलता है उसके हाथ में टैक्सेबल होता है, right. Remuneration, remuneration partnership firm में सिर्फ वर्किंग पार्टनर को दिया जा सकता है, उसका डिडक्शन आपको मिलेगा। लेकिन यहां पे अगर कंपनी है तो आप डायरेक्टर को कभी भी रेम्यूनरेशन दे सकते हो। और प्रिजम्पटिव टैक्सेशन जो एट परसेंट वाला फंड है ना, एट परसेंट tax आप, एट परसेंट का प्रॉफिट बता के आप रिटर्न भर सकते हो, वो पार्टनरशिप firm के लिए, बट वो कंपनी के लिए अवेलेबल नहीं है। On the same line LLP का भी कॉन्सेप्ट है लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप का, याद रखना पार्टनरशिप और लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप में केवल इतना डिफरेंस है कि जैसे पार्टनरशिप firm में मैंने बोला था कि liability of the partners is unlimited, LLP में लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप, उसके वर्ड में लिमिटेड पार्टनरशिप firm में वो पार्टनर्स की लायबिलिटी लिमिटेड हो जाती है। और जैसे कंपनी में आरओसी कंप्लायंसेस का खर्चा है वैसे ही एलएलपी में भी। मेरा ओपिनियन मानेंगे तो आपको कंपनीज एक्ट में कंपनी इंकॉर्पोरेट करना बेहतर है, क्योंकि उसमें टैक्सेशन रेट कम है। भले एनुअल कंप्लायंसेस थोड़ा ज्यादा है बट टैक्सेशन रेट आपके लिए बहुत कम है। फिर भी आपको अगर कोई ओपिनियन गाइडेंस चाहिए आप मुझे कभी भी कॉल कर सकते हो। You can write down my number nine seven three zero nine seven nine eight eight six. Guys आप कभी भी मुझे इस नंबर पे कॉल करके कोई भी क्वेरी है आपकी तो कभी भी पूछ सकते हैं या कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं। Thank you, thank you so much.